हेलो दोस्तो अगर आप Paytm के यूजर हैं तो आज की वीडियो आपके लिए काफी खास होने वाली है क्योंकि एक न्यूज आ रही है कि Paytm को Google Play Store पे से रिमूव कर दिया गया है क्यों किया गया है इसकी पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंट तक जरूर देखेगा और अगर चैनल पर पहली बार आएं तो सब्सक्राइब करना मत बूलेगा दोस्तो जैसे की न्यूज आ रही है कि Google Play Store पे से Paytm को रिमूव कर दिया गया है इसके पीछे क्या बात होगी इसकी अभी तक कोई भी official announcement नहीं की गई है Google की तरफ से जो भी users जो Paytm यूज कर रहे थे उनके हिसाब से ऐसा लग रहा है कि Paytm पे जिस तरह की gambling app को बहुत जादा बढ़ावा दिया जा रहा था उसकी वज़े से Google Play Store पे से Paytm को हटा दिया गया है जैसा कि आप सभी को पता है कि Google की ये guidelines होती है कि आप किसी भी तरह की gambling या हम यूँ कहें कि जुवा बहुत सारे news देखते हैं कि आप 10 रुपे लगाईए आपको 1 करोड रुपे मिलेगा इस तरह कि किसी भी fraud app को बढ़ावा नहीं देता इसी वज़े से Google ने Play Store पे से Paytm को हटा दिया है हाला कि अभी तक इसकी official announcement नहीं की गई है आप सभी से भी request है कि इस तरह के app पे बिल्कुल यकीन नहीं करें क्योंकि IPL चलने वाला है इस तरह के बहुत सारे app launch किये जाएंगे जिस पे आपको कहा जाएगा कि आप 10 रुपे लगाईए आपको 1 करोड रुपे मिलेगा 20 रुपे लगाईए आपको 2 करोड मिलेगा इस तरह के app launch किये जाते हैं तो शायद हो सकता है कि इसी के चलते Google ने Play Store पे से Paytm को हटा दिया है Paytm की तरफ से कोई भी announcement नहीं की गई है कि Paytm return back कब करेगा अब question यह आता है कि अगर आपके पैसे Paytm में फसे हुए तो आप उसको use कर सकते हैं या नहीं use कर सकते हैं तो दोस्तो Paytm में जो आपके पास पैसे हैं वो आप ज़रूर use कर सकते हैं बस आपके पास कोई भी update नहीं आएगी Paytm की जो नई users Paytm के साथ जोड़ना चाहते हैं वो आप install नहीं कर सकते हैं क्योंकि Play Store पे मौजूद ही नहीं है Paytm तो आपको घबरानी की ज़रूरत नहीं है आपके पैसे बिल्कुल safe रहेंगे Paytm हो सकता है Google की तरफ से कोई notification अगर Paytm को मिलती है तो रिटन बैक करेगा अगर आप YouTube Created है तो आप लोगों को अच्छी तरीके से पता होगा कि आप अगर gambling related कोई भी application का अगर review करते हैं या आप उसके sponsorship लेते हैं तो आपके channel पे एक guidelines strike आती है कि आप इस तरह के किसी भी app को बढ़ावा नहीं दे सकते हैं तो यह Google के policy होती है तो इसी के चलते हो सकता है Paytm को Play Store पे से हटा दिया गया है तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएगा और अगर चैनल पर पहली बार आएं सब्स्क्राइब करना मत भूलिएगा Thank you friends